भंगी शब्द का अर्थ क्या है? ये कौन लोग थे जिन्हें भंगी कहा गया? भंगी शब्द को है और दूषित तथा भंगियों को अछूत क्यों माना जाने लगा? इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। और हां, यदि आप अपने आप को तथाकथित उच्च कुल में जन्म लेने के कारण कुछ विशेष समझते हो तो आगे आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना। नमस्कार, मेरा नाम है विनोद यादव और आप देख रहे हैं आपका अपना saralhistory यूट्यूब चैनल, जहां आपको आपके इतिहास से जुड़ी बातों से रूबरू करवाया जाता है। अगर हमारा ये छोटा सा प्रयास आपको अच्छा लगे तो चैनल को आराम से सब्सक्राइब कर लेना। चैनल आपका ही है और आपकी नॉलेज के लिए ही बनाया गया है। हमारे और आपके पूर्वजों ने जिन भंगी और मेहतर जाति को अस्पृश्य का करार कर दिया है, जिनका हाथ का छुआ आज भी बहुत सारे हिंदू नहीं खाते हैं, जानते हैं वो हमारे आपसे कहीं बहादुर पूर्वजों की संतान है। मुगल काल में ब्राह्मणों व क्षत्रियों को दो रास्ते दिए गए, या तो इस्लाम कबूल करो या फिर हम मुगलों मुसलमानों का मैला ढो। मैला ढोने का मतलब उनका टट्टी उठाकर महल के बाहर फेंक कर आओ। यकीन नहीं आपको तो आप किसी भी मुगल के किले में चले जाओ और वहां आपको शौचालय नहीं मिलेगा। हिंदुओं की उन्नत सभ्यता सिंधु घाटी में रहने वाले हर कमरे के अंदर एक शौचालय सटा हुआ मिलता है, जबकि मुगल बादशाह के किसी भी महल में चले जाओ आप, आपको कोई शौचालय नहीं मिलेगा। जबकि अंग्रेज और वामपंथी इतिहासकारों ने शाहजहां जैसे मुगल बादशाह को वास्तुकला का मर्मज्ञ ज्ञाता भी बताया था। कैसा ज्ञाता था वो, ये तो आप समझ ही गए होंगे। यह सच है कि अरब के रेगिस्तान से आए दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों को शौचालय निर्माण का तक का ज्ञान नहीं था। होता भी कैसे, अरब के रेगिस्तान में जहां मन करे वहीं हग देते थे। दिल्ली सल्तनत से लेकर मुगल बादशाह तक के समय तक सब के सब बर्तन में ही शौच करते थे, यानी कि हगते थे, जिन्हें उन ब्राह्मणों और क्षत्रियों और उनके परिजनों से फिकवाया जाता था, जिन्होंने मरना तो स्वीकार कर लिया लेकिन इस्लाम को नहीं अपनाया। भंगी का मतलब जानते हैं आप? जिन ब्राह्मणों और क्षत्रियों ने मैला ढोने की प्रथा को स्वीकार करने के उपरांत अपने जनेऊ को तोड़ दिया, अर्थात उपनयन संस्कार को भंग कर दिया गया, वो भंगी कहलाए। इनके उपकारों के कारण तत्कालीन हिंदू समाज ने इनके मैला ढोने की नीच प्रथा को मेहतर अथवा महान और बड़ा करार दिया था, जो अपभ्रंश रूप में मेहतर हो गया है। भारत में एक हजार ईस्वी में केवल एक फीसदी अछूत जाति थी, लेकिन मुगल वंश की समाप्ति होते होते इनकी संख्या चौदह फीसदी हो गई थी। आपने सोचा कि ये तेरह फीसदी बढ़ोतरी अचानक से डेढ़ सौ दो सौ वर्ष के मुगल शासन में कैसे हो गई? वामपंथियों का इतिहास आपको हमेशा यही बताएगा कि सूफियों के प्रभाव से हिंदुओं ने इस्लाम स्वीकार किया, लेकिन गुरु तेग बहादुर और उनके शिष्यों के बलिदान का सबूत हमारे समक्ष है। इसे वामपंथी इतिहासकार केवल छूते हुए निकल जाते हैं।
सच तो यह है दोस्तों कि हमारी शिक्षा प्रणाली तक में इन लोगों ने सेंध मार रखी है। आज भी हमें सच्चाई से दूर रखा जाता है। इसका एक छोटा सा उदाहरण यह है कि हमें हमेशा ये पढ़ाया जाता रहा है कि सती प्रथा और बाल विवाह एक कुप्रथा है। मानते हैं हम सती प्रथा और बाल विवाह एक कुप्रथा है, लेकिन साथ में यह भी तो पढ़ाया जाना चाहिए कि हलाला, बुर्का प्रथा और तीन तलाक भी गलत होता है। लेकिन नहीं, ये इन वामपंथी इतिहासकारों ने कभी नहीं कहा। खैर, वापिस आते हैं अपने वीडियो के टॉपिक पे। गुरु तेग बहादुर के छह सौ शिष्यों को इस्लाम न स्वीकार करने के कारण आम जनता के समक्ष आरी से चिरवाकर खोलते तेल में डाल दिया गया था। आखिर में उनका सिर कलम करवा दिया गया। भारत में इस्लाम का विकास इस तरह तलवार के दम पर हुआ था। इसलिए जो हिंदू डर के मारे इस्लाम धर्म स्वीकार करते चले गए, उन्हीं कल के कायर बुजदिल हिंदू जो इस्लाम पंथ को स्वीकार किया था, उन्हीं धर्मांतरित हिंदुओं के वंशज आज भारत में मुस्लिम आबादी के रूप में मौजूद हैं। जो हिंदू मरना स्वीकार कर लिया पर धर्म परिवर्तन स्वीकार नहीं किया, धर्म का परचम फहराने वाले उन कट्टर हिंदुओं के पूरे के पूरे परिवार को काट डाला गया था। और जो हिंदू नीच मैला ढोने की प्रथा को स्वीकार कर लिया मगर इस्लाम धर्म स्वीकार नहीं किया, वह भंगी और मेहतर कहलाए। डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी लिखते हैं, अनुसूचित जाति उन्हीं बहादुर ब्राह्मण व क्षत्रियों के वंशज हैं जिन्होंने जाति से बाहर होना स्वीकार किया, लेकिन मुगलों के जबरन धर्म परिवर्तन को स्वीकार नहीं किया। आज के हिंदू समाज को उनका शुक्रगुजार होना चाहिए, उन्हें कोटि से प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि उन हिंदू लोगों ने भगवा ध्वज को कभी झुकने नहीं दिया, भले ही अपने आप को अपमान व दमन के अंदर झोंक दिया। अपने धर्म की रक्षा के लिए अपने जनेऊ को तोड़कर, यानी कि भंग कर मुस्लिम शासकों और अमीरों के यहाँ मैला ढोने और उनके द्वारा पात्र में किए गए शौच को सिर पर उठाकर फेंकने वाले हमारे पूर्वजों ने खुद तो अपमान का घूंट पी लिया, लेकिन समाज को झकझोरना नहीं छोड़ा। उन्होंने अपने शिखा का त्याग नहीं किया ताकि उनके ब्राह्मण की पहचान से समाज परिचित रहे। और फिर उन्होंने अपने काम से निवृत्त होकर हिंदू चेतना जागृत करने के लिए घर घर, गली गली गा गा कर राम कथा कहना शुरू कर दिया था, ताकि हिंदू में व्याप्त निराशा दूर हो। मध्यकालीन में भक्ति आंदोलन को वामपंथी इतिहासकारों ने हिंदुओं में आई कुरीतियों, जाति पाति, भेदभाव आदि को दूर करने का आंदोलन कहकर झूठ प्रसारित किया, जबकि ब्राह्मण तुलसीदास से लेकर दलित रैदास तक इस आंदोलन को आतताई शासकों से मुक्ति के लिए जन चेतना का स्वरूप देते हुए आगे बढ़े थे तथा धर्म परिवर्तन के जबरन प्रयास को विफल करने का, हिंदुओं में जागरूकता और अपने धर्म से जुड़े रहने का और जोड़कर रखने का महती प्रयास किया था। दिल्ली में रामलीला की शुरुआत अकबर के जमाने में तुलसीदास ने करवाई थी ताकि हिंदुओं में व्याप्त निराशा दूर हो, उनकी लुप्त चेतना जागृत हो जाए और उनके अंदर गौरव का एहसास हो ताकि वह सत्ता हासिल करने की स्थिति को प्राप्त कर लें।
इसी मध्यकालीन भक्ति आंदोलन से निकले समर्थ गुरु रामदास ने छत्रपति शिवाजी को तैयार कर मुगल सल्तनत की ईंट से ईंट बजा दी थी। हाँ, तो गली गली हिंदुओं में गौरव जगाने और अपनी पीड़ा को आवाज देने के लिए शासकों का मैला ढोने वाले अस्पृश्य को उनके मेहतर अर्थात महान कार्य के लिए मेहतर और राम कथावाचक के रूप में राम कथा के पहले सृजनहार वाल्मीकि का नाम उन्हें दिया गया। खुद को गिराकर हिंदू धर्म की रक्षा करने के लिए उन्हें एक और नाम मिला, दलित, अर्थात जिन्होंने धर्म को दलन यानी कि नष्ट होने से बचाया वो दलित कहलाए। सोचिए, जो डरपोक और कायर थे वो इस्लाम अपनाकर मुसलमान बन गए। जिन्होंने इस्लाम को स्वीकार नहीं किया, बदले में मुस्लिम शासकों और अमीरों का मैला ढोना स्वीकार किया, वो भंगी कहलाए। और जिन हिंदुओं ने इनके उपकार को नमन किया और इन्हें अपना धर्म रक्षक कहा, उन्हें एक धर्मदूत की तरह वाल्मीकि दलित मेहतर नाम दिया। कालांतर में इतने प्यारे शब्द भी अस्पर्श होते चले गए, इसकी भावना भी धूमिल हो गई और हमारे पूर्वजों ने इन धर्म रक्षकों को अपने ही समाज से बहिष्कृत कर दिया। हिंदू धर्म में कुरीतियों का घर बन गया, जो आज तक जाति प्रथा के रूप में बना हुआ है। मछुआरी मां सत्यवती की संतान महर्षि व्यास की तो यह हिंदू समाज श्रद्धा करता है, पूजा करता है और आज एक मछुआरे को शूद्र की श्रेणी में डालता है। यह है हमारे समाज का दोगलापन और कुरीतियों वाला चरित्र। गीता के चौथे अध्याय के तेरहवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, चतुर्वर्ण्यम माया सृष्टम गुण कर्म विभागद है, अर्थात चार वर्ण मैंने ही बनाए हैं जो गुण और कर्म के आधार पर हैं। याद रखिएगा, जो गुण और कर्म के आधार पर है। तो फिर आप अपने मन में यह सवाल क्यों नहीं पूछते कि आखिर यह दलित और अछूत जाति कहां से आई? जो लोग जन्म के आधार पर खुद को ब्राह्मण और क्षत्रिय मानते हैं वो जरा शर्म करें और अपने उन भाइयों को गले लगाएं जिन्होंने धर्म की रक्षा के लिए अपने जन्म से ब्राह्मण और क्षत्रिय होने का त्याग कर भगवान कृष्ण के मुताबिक कर्म किया। आततियों से लड़ नहीं सकते थे तो उनका मैला ढोया, लेकिन समय बचने पर रामधुन समाज में प्रसारित करते रहे और वाल्मीकि कहलाए और हिंदू धर्म के दलन से रक्षा की, इसलिए दलित कहलाए। उम्मीद है दोस्तों आप काफी कुछ समझ गए होंगे अपने इतिहास के बारे में इस वीडियो के माध्यम से। मुझे नहीं पता ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप कमेंट में मुझे अपनी राय जरूर बताइएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर भी आप कर सकते हैं। आपके सामने लाइक और डिसलाइक के दोनों ऑप्शन हैं। और अगर आप ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो हमारे साथ देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर अभी करना चाहें तो अभी कर सकते हैं या फिर बाद में भी कर सकते हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है। मैं मिलता हूं आपसे जल्द ही एक और नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, जय हिंद, जय भारत।